नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Jyotish Granth Ganga में। जय श्री राम, जय महाकाल, जय बजरंगबली। दोस्तों, आपके अपने चैनल Jyotish Granth Ganga में आपका बहुत बहुत स्वागत है। महादेव की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज के वीडियो एक बहुत ही रिक्वेस्ट ऐड है। दोस्तों, देवों के देव महादेव भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से 15 जुलाई श्रावण शिवरात्रि के दिन बना दिव्या और महाशुभ संयोग काल सर्प योग, अमृत सिद्धि योग। 12 राशियों में से 6 राशियां होंगी करोड़पति मालामाल। आपको बता दें, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से 15 जुलाई श्रावण शिवरात्रि के दिन बन रही दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग काल सर्प योग, अमृत सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग में 12 राशियों में से 6 राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। यूं कहें कि स्वयं भगवान भोलेनाथ अब इन छह राशि वालों के घर पधार रहे हैं, जिससे अब इन छह राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट स्वयं भगवान भोलेनाथ दूर करने वाले हैं और अब इन छह राशि वालों के जीवन में आने वाली हैं भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से अपार खुशियां, जिससे आप इन छह राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। इस वीडियो में आपको उन्हीं छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो इन छह राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। दोस्तों, वीडियो शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, भगवान भोलेनाथ के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें और कमेंट्स बॉक्स जय भोलेनाथ अवश्य लिखें, जिससे भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको उसी दिन प्राप्त हो सके। दोस्तों, आपको बता दें, श्रावण शिवरात्रि जो कि सावन मास के कृष्ण पक्ष के दौरान चतुर्दशी तिथि को सावन शिवरात्रि के रूप में मनाया जाता है। एक वर्ष में बारह शिवरात्रि होती है जो प्रत्येक महीने में आती है, परंतु सावन की शिवरात्रि विशेष होती है। भगवान शिव को सावन का महीना अतिप्रिय होता है। शिव भक्त पूरे वर्ष अर्थात मासिक शिवरात्रि का व्रत करते हैं, परंतु जो प्रत्येक मासिक शिवरात्रि का व्रत नहीं कर पाता तो उन्हें सावन की शिवरात्रि का व्रत अवश्य करना चाहिए। उसको कुछ शिवभक्त सावन की शिवरात्रि को महारुद्राभिषेक का आयोजन करते हैं, जिससे भगवान शिव की कृपा पाकर सुख, शांति और महादेव का आशीर्वाद प्राप्त कर सके। श्रावण मास में पड़ने वाली शिवरात्रि को सावन शिवरात्रि के नाम से जाना जाता है, क्योंकि पूरा श्रावण मास में शिव पूजा करने के लिए समर्पित है। इस बार सावन शिवरात्रि का पवित्र पावन दिन 15 जुलाई को है। सावन महीने के दौरान मासिक शिवरात्रि अत्यधिक शुभ मानी जाती है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे, इस बार जो सावन शिवरात्रि है और सावन का पूरा महीना जो कि दो बार का है, दो महीने का है, बहुत ही शुभ संयोग है। इस बार भगवान शिव बेहद प्रसन्न मुद्रा में रहने वाले हैं।
यदि आप सावन के इन पवित्र दिनों में भगवान शिव की विधि विधान से पूजा अर्चना करते हैं, श्रावण शिवरात्रि के दिन विधि विधान से पूजा करते हैं और प्रत्येक सोमवार जो भी सावन के सोमवार भगवान शिव की विधि विधान से पूजा करते हैं सच्चे मन से, तो आपकी समस्त मनोकामनाओं को भगवान भोलेनाथ अवश्य ही पूर्ण करने वाले हैं। इस बार सावन के पवित्र दिनों में बहुत ही शुभ संयोग है, लाभ उठाएं इस समय का। जी हां दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि सावन की जो पहली शिवरात्रि है 15 जुलाई दिन शनिवार को पड़ेगी। पूजा का शुभ मुहूर्त 15 जुलाई को है और आपको बता दें इस दिन आप सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि जरूर करें। ब्रह्मा मुहूर्त में उठें और सबसे प्रथम आपको भगवान सूर्यदेव को एक लोटा जल अवश्य अर्पित करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें फिर आप गंगाजल या पवित्र जल पूरे घर में छिड़के शिवलिंग अभिषेक के साथ पूजा आपको प्रारंभ करनी है। अभिषेक के बाद बेलपत्र, शमीपत्र, दूध, कमल, नीलकमल, जमा फल, कनेर, तराई फूल आदि भगवान शिव को अर्पित करें। पंचामृत से स्नान कराएं आप और इसके बाद भगवान शिव का ध्यान करें। ध्यान के पश्चात ओम नमः शिवाय श्री भगवान शिव की पूजा करें। आरती करें भगवान शिव मां पार्वती की। इसके बाद आरती कर आपको प्रसाद वितरण करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तों की समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर देते हैं। और दोस्तों अब बात करें कि शिवरात्रि के दिन बन रहे योग सर्वार्थ सिद्धि योग में वे कौन कौन सी छह राशियां हैं बारह राशियों में जो कि इस दिन यानी शिवरात्रि के दिन करोड़पति बनेंगी। ये छह राशि वाले धन से मालामाल होंगे भगवान शिव की कृपा से। अब इन छह राशि वालों को करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। यूं कहें कि स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते इन छह राशि वालों को मालामाल होने करोड़पति बनने से श्रावण शिवरात्रि के दिन। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं वे कौन कौन सी छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां हैं जो कि सावन शिवरात्रि के दिन यानी 15 जुलाई को करोड़पति बनने वाली है। ये छह राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। Jyotish Shastra के मुताबिक हमारे जीवन में राशियों का बहुत ज्यादा महत्व होता है। राशियों के आधार पर ही व्यक्ति के जीवन में आने वाले समय के बारे में पता लगाया जा सकता है। यदि ग्रह नक्षत्रों की स्थिति में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन होता है तो इसका सीधा असर कुछ राशियों पर पड़ता है। हर व्यक्ति को अपने जीवन में अच्छे और बुरे दौर से गुजरना पड़ता है। यदि ग्रहों की दशा ठीक हो तो व्यक्ति के जीवन में खुशियों का वास होता है।
लेकिन यदि ग्रहों की दशा ठीक नहीं हो तो व्यक्ति को बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो ऐसे में अब भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से 15 जुलाई शिवरात्रि के दिन बन रहे दुर्लभ महाशुभ संयोग से 12 राशियों में से 6 राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है, जिसकी वजह से भगवान शिव की कृपा अब इन छह राशि वालों पर पड़ने वाली है। और इन छह राशि वालों के जीवन में अब होने वाला है भाग्य उदय। ये छह राशि वाले अब होंगे बहुत भाग्यशाली। जी हाँ दोस्तों, इन छह राशि वालों को उनके भाग्य का पूरा साथ मिलने वाला है। अब आपका भाग्य आपका साथ देगा, जिसकी वजह से आपके जीवन में खुशियां आएंगी। तो चलिए दोस्तों, समय न गवाते हुए बात करते हैं उन खुश नसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जिन पर भगवान शिव की अब विशेष कृपा होने वाली है। इन छह राशि वालों को अब करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, जिन छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं, उन छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है वह राशि है, जी हाँ दोस्तों, कन्या राशि। दोस्तों, कन्या राशि वालों को बता दें कि भगवान भोलेनाथ आपके ऊपर अत्यंत मेहरबान होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, पिछले समय से ही आपके जीवन में जो भी समस्याएं थीं वे अब समाप्त होने वाली है। हाँ दोस्तों, आपके घर परिवार में अब खुशी आने वाली है। आपको संतान प्राप्ति का भी सुख प्राप्त होगा। साथ ही साथ आपकी आर्थिक स्थिति अब अच्छी होने वाली है। धन लाभ प्राप्ति के अनेकों अवसर अब आपको प्राप्त होने वाले हैं। बिजनेस करने वाले लोगों को अपने बिजनेस में अब लाभ मिलने वाला है। आपके ऊपर महादेव की विशेष कृपा कन्या राशि वालों बनी हुई है, जिसकी वजह से ये सावन शिवरात्रि आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होने वाली है। आपके चारों तरफ से अब धन लाभ के अनेक को संकेत नजर आ रहे हैं। आपको चारों तरफ से धन की प्राप्ति होने वाली है। यह समय आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली समय साबित होगा। आपकी सभी मनोकामनाएं कन्या राशि वालों भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से अब पूरी होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अब बात करें दूसरी खुशनसीब भाग्यशाली राशि की तो दोस्तों कुंभ राशि। जी हाँ दोस्तों, कुंभ राशि वालों को बता दें कि भगवान शिव आपके ऊपर अब बेहद प्रसन्न रहने वाले हैं, जिसकी वजह से सावन शिवरात्रि का यह समय आपके लिए बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। इस समय आपको आर्थिक लाभ मिलने की बहुत सारे अवसर प्राप्त होने वाले हैं। कुंभ राशि वालों, इस समय आप नया वाहन खरीद सकते हैं। इसके योग है। आपके जीवन से धन की समस्या अब दूर होने वाली है।
साथ ही साथ प्रेम करने वाले लोगों को उनके प्रेम में सफलता मिलेगी और आपके लिए यह समय जो सावन शिवरात्रि का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। और साथ ही साथ आपको बता दें, आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। साथ ही साथ आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। साथ ही साथ संतान प्राप्ति की भी आपको संभावना है। संतान प्राप्ति का सुख आपको प्राप्त होगा। कुंभ राशि वालों चारों तरफ से आपको अब खुशियां प्राप्त होने वाली है, जिससे यह समय आपके पक्ष में कहा जा सकता है। समय का भरपूर लाभ उठाएं। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो तीसरी खुशनसीब और भाग्यशाली राशि आती है दोस्तों, वह राशि है यहाँ पर सिंह राशि। जी हाँ दोस्तों, सिंह राशि वालों को बता दें कि आपके ऊपर महादेव की विशेष कृपा बनी हुई है, जिसकी वजह से ये सावन शिवरात्रि के समय आपके लिए बहुत ही अच्छा समय साबित होगा, जिसके कारण आपको बहुत ज्यादा अब फायदा मिलने वाला है। चारों तरफ से आपको धन लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं। साथ ही साथ आपके जीवन में सफलताएं आपको मिलने वाली है। साथ ही साथ विद्यार्थियों के लिए यह समय बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। आप अपने प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता प्राप्त करेंगे। आप नया वाहन या मकान भी खरीद सकते हैं। इसके भी सुख संयोग आपके लिए बन रहे हैं। आप अपने कार्यक्षेत्र में तरक्की करेंगे, आपको सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ आपको मनचाही नौकरी की भी प्राप्ति हो सकती है। जो लोग कर क्षेत्र में कार्यरत हैं, नौकरी करते हैं, उनको नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। और आपको ये भी बता दें कि आप जो भी विदेश में जाकर पढ़ाई या नौकरी करने को लेकर सपना देख रहे हैं, तो वह सपना भी आपका सिंह राशि वालों पूरा हो सकता है। समय भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके पक्ष में है। समय का भरपूर लाभ उठाएं। समय को यूं अपने हाथ से ना जाने दें। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो चौथी खुशनसीब और भाग्यशाली राशि आती है दोस्तों, वह राशि यहाँ पर मिथुन राशि है। जी हाँ दोस्तों, मिथुन राशि वालों को बता दें कि आपके ऊपर देवों के देव महादेव भगवान शिव की विशेष कृपा इस सावन शिवरात्रि पर पड़ रही है, जिसकी वजह से आप विदेश यात्राएं करने का भी आपको मौका मिल सकता है। यदि आपका कोर्ट कचहरी से कोई मामला चल रहा है तो वह मामला दूर होगा, उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। इसके साथ ही आपकी रुचि धार्मिक में लगेगी। अचानक से आपको धन लाभ प्राप्ति के योग हैं। अचानक से धन प्राप्ति आपको हो सकती है, इसके योग बन रहे हैं।
आपका मानसिक स्वास्थ्य ठीक रहने वाला है। साथ ही साथ किसी कार्य को लेकर की गई यात्राएं आपके लिए ज्यादातर सफल होंगी। आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहने वाला है। चारों तरफ से मिथुन राशि वालों अब आपको खुशियां प्राप्त होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली यानी पांचवी राशि की करें तो दोस्तों वह राशि यहाँ पर वृषभ राशि है। जी हाँ दोस्तों, वृषभ राशि वालों को बता दें भगवान शिव की विशेष कृपा वृषभ राशि वालों आपके ऊपर पड़ रही है, जिससे आपके जीवन के जितने भी दुख दर्द है अब समाप्त होने वाले हैं। आपको अब बहुत बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होने वाली है। वृषभ राशि वालों को संपत्तियों में लाभ मिलने वाला है। आप सभी को अपनी समस्याओं से अब जल्द ही छुटकारा मिलने वाला है। यदि कोई भी कार्य आप दूसरों की भलाई के लिए करते हैं तो इससे आपको ही लाभ मिलेगा। वृषभ राशि वालों जितना आप दूसरों की मदद करेंगे उससे ज्यादा आपको लाभ मिलेगा। आपको ये भी बता दें, यदि आप नया वाहन या मकान खरीदना चाहते हैं तो समय आपके लिए सबसे उत्तम रहेगा। आपकी यह इच्छा पूरी हो सकती है। और आपको बता दें कि यदि आपकी सेहत ठीक नहीं चल रही है तो आपको सेहत में सुधार भी देखने को मिल सकता है। आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। और वृषभ राशि वालों आपको एक बात बता दें कि यदि आपके मन में कोई नकारात्मक विचार है तो ऐसे विचारों को मन में ना लाएं। सकारात्मक सोचें, सकारात्मक विचार रखें, क्योंकि इस समय सब कुछ अब आपके पक्ष में रहने वाला है। जैसा आप सोचेंगे अब वैसा ही होने वाला है। भोलेनाथ की कृपा वृषभ राशि वालों आपके जीवन पर पड़ गई है, जिससे आपके जीवन में आने वाली है अपार खुशी। ये सावन शिवरात्रि का समय आपके लिए अत्यंत लाभकारी समय साबित होगा। अब बात करें छठी खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की। दोस्तों मेष राशि वालों को बता दें कि भगवान शिव की विशेष कृपा मेष राशि वालों इस सावन शिवरात्रि आपके ऊपर पड़ रही है, जिसके कारण आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आर्थिक लाभ के नए अवसर आपको प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी, जैसे वेतन वृद्धि या फिर प्रमोशन हो सकता है। साथ ही साथ नया वाहन आप खरीद सकते हैं। आपके जीवन से धन से संबंधित जो भी समस्याएं हैं वे अब दूर होने वाली है। प्रेम करने वाले लोगों को उनके प्रेम में सफलता मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, मेष राशि वालों कहना गलत नहीं होगा, ये सावन शिवरात्रि का समय भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके लिए बहुत अच्छा समय साबित होगा। चारों तरफ से आपको खुशियां ही खुशियां प्राप्त होंगी और धन लाभ प्राप्ति के भी अनेक योग आपके लिए बनते हुए नजर आ रहे हैं।
जी हां दोस्तों, तो मेष राशि वालों समय का लाभ उठाएं, समय को हाथ से ना जाने दें। जी हां दोस्तों, ये थी भाग्यशाली छह राशियां सावन शिवरात्रि के दिन बन रहे दुर्लभ महाशुभ संयोग से धन से मालामाल होंगी। ये छह राशि वाले करोड़पति बनने वाले हैं। इन छह राशि वालों के जीवन की सभी समस्याएं दूर होंगी और भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से इन छह राशि वालों को अब बहुत बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल पर सब्सक्राइब करें।